दीवानों सीना बात करे तो और करे दीवाना क्या बॉलिवुड डिरेक्टर इम्तियाज अली की फिल्मों के लीड किरदार ऐसे ही दीवाने होते हैं चाहे वो रॉक स्टार का जनारदन जाखड हो, लवाजकल का जै या फिर अब लैला मजनू का जाहिद इम्तियाज अली और एक्ता कपूर ने लैला मजनू के इश्किया किस्से को एक बार फिर स्क्रीन पर उतारने के लिए हाथ मिलाया है ये किस्सा दुनिया में हमेशा कहीं न कहीं जमा होता ही रहता है और डिरेक्टर साजी दली ने एक बार फिर इस किस्से को जवान कर दिया है इस बार लेला मजनु की कहानी कश्मीर में रची गई है जहां जाहिद एक बड़े बाप की बिगड़ाय लॉलाद है महीं लेला वो खूबसूरत चिंचल परी है जो कभी बंदिशों में नहीं बन सकती और इसलिए कहीं न कहीं बदनाम भी है जाहिद को लेला से प्यार हो जाता है और जैसा कि फिल्म में जाहिद मिया कहते हैं हमारी कहानी लिखी गई है लेला मजनू के ट्रेलर में ये कहानी कश्मीर की खूबसूरत वादियों में जमा होती है मगर जैसा कि कहानीयों में होता है उनके अंत भी लिखे जाते है कश्मीर जैसा कि हम सभी जानते हैं जितना खूबसूरत है उतना ही स्केंडलस भी ट्रेलर में हमें जाहिद के साथ ऐसा ही कुछ होता दिखता है मगर जाहिद तो दिवाना है ना और दिवान की जब जुनू से गुजरती है तो पागलपन मन जाती है जाहिद और लैला की कहानी हमें ऐसे ही किसी पागलपन की तरफ जाती नजर आती है इस कहानी का मोड क्या होगा और अंत क्या ये तो अब फिल्म की रिलीज यानि 7 सितंबर के बाद ही पता चलेगा जाहित का किरदार निभार है अविनाश तिवारी इससे पहले फिल्म तू है मेरा संडे और अमिताब बच्चन की टीवी सीरीज युद्ध में नजर आ चुके हैं लैला के रोल में नजर आ रही त्रिप्ति डिमरी इससे पहले सनी और बॉबी दियोल की फिल्म पोस्टर बॉइज में दिख चुकी है पूरे ट्रेलर के बैकग्राउंड में हमें दो गाने सुनाई देते हैं लैला आतिफ असलम की रोहानी आवाज में गाया हुआ गाना है और दूसरा गाना है काफिर ये दोनों ही गाने बेहद खूबसूरत हैं और इन्हें सुनने की एकसाइटमेंट तो हमें अभी से काफी ज़्यादा है लैला मजनु के डिरेक्टर साजीद अली की ये पहली फिल्म है फिल्म का फैसला तो रिलीज के बाद होगा लेकिन ट्रेलर में तो साजीद हमें इंप्रेस करने में काम्याब हुए ही है तो ये था इम्तियाज अली और एक्ता कपूर के फिल्म लैला मजनु का ट्रेलर ब्रेकडाउन बॉलिवुड से जुड़े और भी मसेधार वीडियोस के लिए जुड़े रहिए देसी माटिनी के साथ